दोस्तों, बीते कुछ सालों से भारत की इकोनॉमिक रफ्तार तेजी से बढ़ती मिलिट्री पावर को देखते हुए यह अंदाजा लगाया जा रहा है कि भारत आने वाले दशकों में अमेरिका और चाइना जैसे दुनिया की मेजर देशों को पीछे छोड़ सकता है। इसीलिए आज दुनिया भर के देश भारत के साथ मजबूत रिलेशंस बनाना चाहते हैं और भारत की तेज रफ्तार में भागीदार बनते हुए भारत की ह्यूज मार्केट का फायदा उठाना चाहते हैं। आज दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनीज भारत में आकर बिजनेस करना शुरू कर दिया है। इंडियन मार्केट धीरे धीरे वर्ल्ड को डोमिनेट करने की दिशा में काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है और जब भी कोई देश दुनिया को डोमिनेट करने की तरफ तेजी से आगे बढ़ता है तो कई देश ऐसे भी होते हैं जिनको उसकी रफ्तार रास नहीं आती। भारत के पास किसी देश के खिलाफ अग्रेशन करने की कोई पॉलिसी नहीं है, फिर भी इसके बावजूद कई देश ऐसे हैं जो भारत के खिलाफ अपनी निगेटिव गतिविधियों को अंजाम देते रहते हैं। हालांकि आज के परिदृश्य में भारत के साथ दुनिया के कई बड़े पावरफुल देश खड़े हैं, लेकिन इस वीडियो में वर्तमान समय में भारत के प्रति नकारात्मक रवैया रखने वाले उसके पांच सबसे कट्टर दुश्मनों के बारे में जानने वाले हैं। नंबर पाँच, मालद्वीप। मालद्वीप में रिसेंटली भारत विरोधी मोहम्मद मुइजू की सरकार बनने के बाद से ही मालदीव भारत के खिलाफ हर वो कदम उठा रहा है जिसके चलते उसे चीन का भरपूर सपोर्ट मिल सके, या यूं कहें कि चीन ने बीते कुछ सालों से मालद्वीप में भारत विरोधी तत्वों को फंडिंग करते हुए इसे भारत के खिलाफ भड़का दिया है। मोहम्मद मुइजू जहां पहले इंडियन मिलिट्री को मालदीव से भारत का रास्ता दिखाया, तो वहीं जल्द ही ये चाइनीज मिलिट्री को अपने देश में मिलिट्री बेस बनाने की तैयारी में है। और सिर्फ चाइना ही नहीं बल्कि मालद्वीप ने एक और भारत विरोधी देश तुर्की के साथ भी कुछ डिफरेंट इक्विपमेंट को हासिल करने की डील को अंजाम देना शुरू कर दिया है। और जब मालद्वीप ने चाइना और तुर्की से रिलेशन मजबूत करने की ओर काम करना शुरू कर दिया है तो वह समय दूर नहीं जब मालद्वीप और पाकिस्तान के बीच आगे जल्द ही कोई बड़ी गतिविधि देखने को मिल सकती है। और ये सब सिनेरियो के चलते आज नहीं तो कल भारत को मालद्वीप की तरफ से डिफेंस रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए इंडियन मिलिट्री ने अभी से लक्षद्वीप में अपनी नई नेवल बेस का निर्माण करते हुए अपने बेस को मजबूत करना शुरू कर दिया है। नंबर चार, अजरबैजान। अजरबैजान आजकल भारत के खिलाफ काफी ज्यादा वोकल होता जा रहा है और जब से भारत ने इनके आर्क एनिमी आर्मेनिया को अपनी डिफेंस इक्विपमेंट सप्लाई करना शुरू किए हैं तब से इन्होंने भारत को सीधे सीधे धमकी देना शुरू कर दिया है। अजरबैजान ने तुर्की और पाकिस्तान की मदद से बीते साल आर्मेनिया से विवादित नागोर्नो काराबाख को हथिया लिया है और लाखों आर्मेनियंस को भागने पर मजबूर कर दिया। इसके बाद से ही आर्मेनिया ने अपने पुराने रशियंस वेपन्स को मॉडर्नाइज करने के लिए भारत को सबसे बड़े डिफेंस पार्टनर के रूप में चुन लिया है। तब से अजरबैजान आर्मेनिया को मिलने वाले इंडियंस वेपन को काफी कमजोर बताता है, तो वहीं दूसरी तरफ आर्मेनिया मिलिट्री में इनकी बढ़ती संख्या से डरते हुए भारत को इसके लिए अंजाम भुगतने की धमकी भी देता रहता है। नंबर तीन, तुर्की।
तुर्की ने बीते कुछ सालों से अपने फॉरेन पॉलिसी में भारत की बजाय पाकिस्तान को अपने सबसे अहम एशियन पार्टनर के तौर पर जगह दी है। पाकिस्तान तुर्की की काफी इज्जत करता है और इन्हीं अंतर्राष्ट्रीय मंच पर और ओ आई सी में लगभग हर एक जगह पर विभिन्न प्रकार के इशूज पर फुल सपोर्ट करता है। इसकी एवज में तुर्की भारत के खिलाफ पाकिस्तान को कश्मीर पर काफी सपोर्ट करता है। यही नहीं बल्कि अजरबैजान और आर्मेनिया की लड़ाई में भी तुर्की जहां अजरबैजान को अपने हथियार प्रोवाइड करता है तो वहीं भारत आर्मेनिया को। और ऐसे में कहीं कल को अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच आपस में कोई जंग होती है तो इस जंग में भारत और तुर्की के हथियार एक दूसरे के आमने सामने होंगे। तुर्की भारत के खिलाफ पाकिस्तान को भी अपने हथियार सप्लाई कर रहा है। इनफैक्ट दोनों ही देश काफी ज्यादा एडवांस वेपन्स प्रोग्राम पर भी सीक्रेटली काम कर रहे हैं। तुर्की भारत के नए दुश्मन मालदीव के साथ भी विभिन्न प्रकार की डिफेंस डील करने की तैयारी में है। वैसे भी भारत के रिलेशंस तुर्की के विरोधी देशों में इजराइल, फ्रांस, ग्रीस, साइप्रस इन सभी देशों के साथ काफी मजबूत हैं। नंबर दो, पाकिस्तान। पाकिस्तान लंबे समय से ही भारत का कट्टर दुश्मन रहा है। ये भारत में आतंकवाद को प्रमोट करता है और आतंकवादियों को ट्रेनिंग भी देता है। इन्हें भारत के खिलाफ आतंकी हमलों को अंजाम देने में भी भरपूर मदद करते हैं। ये लंबे समय से ही कश्मीर के आधे हिस्से पर कब्जा जमाए बैठे हैं और कश्मीर को भारत से पूरी तरह से तोड़ने के लिए लगभग हर तरह की चालों को अंजाम देते आ रहे हैं। चीन इन्हें भारत के खिलाफ बड़े खतरे के रूप में तैयार करने में लगा हुआ है। ये चीन से बम्पर हथियार और फाइनेंशियल फंडिंग भी हासिल करते रहते हैं। हालांकि पाकिस्तान की आर्थिक हालात भले ही कमजोर हो, लेकिन इनकी मिलिट्री अमेरिकन फंडिंग, चाइनीज और तुर्की वेपन्स से दिन ब दिन मजबूत होती जा रही है। भारत के दो सबसे कट्टर न्यूक्लियर देशों में एक पाकिस्तान अक्सर भारत को परमाणु हमले की धमकी देता रहता है। कई इंडियंस डिफेंस एक्सपर्ट का मानना है कि यदि भारत चीन के साथ किसी मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट में उलझता है तो पाकिस्तान खुलकर चीन के सपोर्ट में भारत के खिलाफ मिलिट्री एक्शन ले सकता है। और जब भी कभी भारत और पाकिस्तान के बीच किसी बड़ी जंग के बादल गहराते हैं तो इसे लेकर दुनिया भर में डर का माहौल बन जाता है, क्योंकि ये दोनों ही देश खतरनाक न्यूक्लियर वारहेड्स को एक दूसरे के खिलाफ इस्तेमाल करने पर उतर सकते हैं। नंबर एक पर है चाइना। इस समय चाइना को भारत के लिए सबसे बड़े खतरे के रूप में देखा जा रहा है। यह भारत के साथ पूर्वी लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश में विवादित बॉर्डर शेयर करते हैं और कई बार चाइनीज मिलिट्री इंडियंस टेरिटरी के अंदर आकर न सिर्फ सिविलियंस को परेशान करती है बल्कि सीधे सीधे इंडियंस मिलिट्री को अपनी पावर की धौंस दिखाने लगा है। यह भारत के खिलाफ पड़ोसी देशों को अपनी प्रॉक्सीज की तरह इस्तेमाल करते हुए भारत के खिलाफ भड़काता जा रहा है। दोनों ही देशों के बीच जारी बॉर्डर इशू का निपटारा बातचीत से दिखाई नहीं पड़ रहा है। ऐसे में चीन भारत के खिलाफ अपनी यूज मिलिट्री पावर का इस्तेमाल करने की तैयारी में है। चीन जो कि दुनिया का तीसरा सबसे पावरफुल और दूसरा सबसे बड़ा जी डी पी रखने वाला देश है, ऐसे में यह भारत को सबसे तगड़ी कंपटीशन वाला देश मानता है और भारत की तेजी से बढ़ती आर्थिक और मिलिट्री पावर को रोकने के लिए ये भारत के साथ कोई भी बड़ा मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट छेड़ सकता है। तो दोस्तों, ये थे भारत के पांच सबसे कट्टर दुश्मन। आपको सबसे बड़ा दुश्मन देश कौन सा लगा कमेंट में जरूर बताएं और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं ऐसी ही इंटरेस्टिंग नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।